How to work angels number. आपके बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं कि सर एंजल्स नंबर कैसे वर्क करता है, आखिर लोगों की एंजल्स नंबर से कैसे हाइट इंक्रीज हो रही है। आपने अभी तक बहुत सारी प्रूफ वीडियो अपलोड किया है जिससे लोगों की हाइट इंक्रीज हुई है। हम भी ये जानना चाहते हैं, हम भी अपनी हाइट को इंक्रीज करना चाहते हैं, हमको भी ये बताइए कि एंजल्स नंबर कैसे वर्क करता है। तो आप लोगों के लिए इस वीडियो में मैं पूरी जानकारी एंजल्स नंबर की देने वाला हूं। ए टू जेड आपको मैं बताऊंगा कि कैसे एंजल्स नंबर वर्क करता है। वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि अधूरा ज्ञान बहुत ही खतरनाक होता है। एंजल्स नंबर एक अद्भुत शक्तियां होती हैं। जैसे ही आप एंजल्स नंबर अपने हाथों पे लिखते हैं तो एंजल्स नंबर आपका मैसेज यूनिवर्स में पहुंचा देता है, जिससे आपकी हाइट इंक्रीज होने लगती है। एंजल्स नंबर से न ही सिर्फ आपकी हाइट इंक्रीज होती, बल्कि अगर आप स्टडी में टॉप करना चाहते हैं, अगर आप अपने business में सक्सेसफुल बनना चाहते हैं, अगर आप एक एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, एक एंटरप्रेन्योरशिप को लॉन्च करना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें आपको मिलेगी। वन वर्ड में मैं कहना चाहूँगा, आपकी मनोकामनाएं, आपकी जो इच्छाएं, वो सारी इच्छाएं एंजल्स नंबर द्वारा पूरी हो जाएंगी। आपको मैं बता देना चाहता हूं कि एंजल्स नंबर सभी के पास होते हैं, यानी एंजल्स नंबर का मतलब है, मीनिंग है अद्भुत शक्तियां। अद्भुत शक्तियां सभी के पास होती हैं। अगर उस अद्भुत शक्तियां को आप जान लेंगे तो आपकी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी। अगर उस अद्भुत शक्तियां को आप जान लेंगे, मानो आपकी ज़िंदगी, आपकी दुनिया बदल जाएगी। होता क्या है, जाने अनजाने में हम ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिससे वो अद्भुत शक्तियां हमसे दूर हो जाती हैं। कहने मतलब यह है कि जाने अनजाने में हम झूठ या सत्य मार्गों से भटक जाते हैं, या किसी के लिए बुरा चाहने लगते हैं, या अपने आप को बुरा कहने लगते हैं, तो वो अद्भुत शक्तियां आपसे दूर हो जाती हैं। लेकिन जब आप एंजल्स नंबर का यूज़ करते हैं, जब आप एंजल्स नंबर का इस्तेमाल करते हैं, तो वो अद्भुत शक्तियां वापस आ जाती हैं। आपके साथ भी ये घटना कभी ना कभी घटी होगी कि आप किसी की जान बचाना चाहते हैं, लेकिन आप उनकी जान बचा लेते हैं। आपको ऐसा लगता है कि ये जान मैंने नहीं बचाया, बल्कि एक अद्भुत शक्तियां ने बचाया। क्या आपके साथ ये घटना घटी है? अगर घटी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब मैं आपको एक कहानी, जो रियल कहानी है, वो आपको बताना चाहता हूं, ताकि आप भी अद्भुत शक्तियां के बारे में जान सके, एंजल्स नंबर के बारे में जान सके, एंजल्स नंबर आखिर किस तरह से वर्क कर रहा है।
ये कहानी मैंने अमेरिका की कहानी है, ये स्टोरी रियल कहानी है कि एक माँ और बेटे किसी मार्केट में जाते रहते हैं। माँ की उम्र 50 साल रहती है और बेटे की उम्र 16 वर्ष, यानी वो बच्चा, वो लड़का बॉय 16 साल का रहता है। रास्ते में क्या होता है, एक दुर्घटना घटती है, जैसे कि लड़का गाड़ी के नीचे आ जाता है। गाड़ी बहुत ही हैवी रहती है, जैसे कि जैसा कि आप जानते हैं अमेरिका में गाड़ी बहुत ही पावरफुल होती है। वो लड़का गाड़ी के नीचे आ जाता है और वो चीखता है, चिल्लाता है कि हेल्प मी, माँ मेरी जान को बचाइए। तो आसपास के लोग ये देखते हैं कि वहाँ पर तो कोई नहीं रहता, लेकिन दूर पर दूर से लोग ये देखते हैं कि माँ ने उस गाड़ी को उठाया और उठा के अलग रख दिया। जब लोगों ने ये देखा तो हैरान रह गए कि एक माँ, एक साधारण व्यक्ति, एक साधारण इंसान, एक साधारण महिला ये कैसे कर सकती है कि उस गाड़ी को हटा के अलग कर दिया और अपने बेटे की जान बचा लिया। सभी लोग हैरान रह गए। जब उस महिला से पूछा गया कि आपने ये ऐसा कैसे कर लिया, तो उन्होंने बताया मैं नहीं जानती, लेकिन मुझे लगा कि मुझे अपने बेटे की जान बचाना चाहिए तो मैंने अपने बेटे की जान बचाया। बाद में उस महिला को बताया गया कि क्या आप इस कार को अब उठा सकती हैं, तो आप जान के हैरान रह जाएंगे। वो महिला उस कार के दरवाजे को भी हिला नहीं पाई, वो गाड़ी को हिला नहीं पाई। बाद में उस गाड़ी को, उस कार को उस महिला ने नहीं हिला पाया। लेकिन जब उनसे पूछा गया कि आप उस समय, उस टाइम इस काम को कैसे कर लिया था, तो उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता, मुझे बस लगा कि मैं अपने बेटे की जान बचाना चाहती हूँ। तो वो अद्भुत शक्तियाँ उनके पास आ गई, उस कार को उठा के अलग रख दिया। तो देखा आपने, ये रियल कहानी है। तो अगर आप पूरी तरह से रियल है, अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो ये स्टोरी आपको मिल जाएगी, बल्कि बहुत सारी वीडियो में भी आपको ये जानकारी मिल जाएगी। तो ये अद्भुत शक्तियाँ होती है, ये अद्भुत शक्तियाँ सभी के पास हैं, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, चाहे वो किसी भी जाति का हो, चाहे वो किसी भी शहर का हो, चाहे वो किसी भी देश का हो, सभी के पास ये अद्भुत शक्तियाँ होती हैं। तो आपको भी एंजल नंबर यूज़ करके वो अद्भुत शक्तियाँ आप प्राप्त कर सकते हैं। तो जैसा कि अगर आप अपनी हाइट को इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो मेरी नंबर वाली वीडियो को देख लीजिए, उससे भी आपकी हाइट इंक्रीज़ हो जाएगी। लेकिन आप चाहते हैं कि आप पर्सनली आपके एंजल्स नंबर तेज़ी से वर्क करें तो आप मुझसे एंजल्स नंबर ले सकते हैं, जिससे आपकी मनोकामनाएं, आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। तो आपने समझ लिया कि एंजल नंबर किस तरह से वर्क करता है। अगर आपको वीडियो पूरी तरह से समझ में आ गई तो कमेंट बॉक्स में लिखिए यस, अगर नहीं आई है तो नो लिखिए और थैंक्स यूनिवर्स ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।